कुछ महीने पहले करनाटक से भारत चोड़ो यात्रा निकली थी और आपने करनाटका के सब लोगों ने युवाओं ने बुजुर्गों ने माताओं बहनों ने इस यात्रा का पूरा पूरा का पूरा समर्थन किया आपने अपनी पूरी शक्ति इस यात्रा में डाली और यात्रा को आपने सफल बनाया मैं दिल से आप सब का इसके लिए धन्यवाद करना चाहता हूँ यात्रा ने पूरे देश में एक मेसिज दिया कि ये देश सब का है दो तीन चुनो हुए लोगों का नहीं है अदानी जी का नहीं है ये देश किसानों का मजदूरों का गरीबों का युवाओं का देश है और आपने देखा होगा कि यात्रा में कोई बड़ा सा रथ नहीं था सब लोग एक साथ चले नफरत नहीं थी हिंसा नहीं थी भाईचारा था एक दूसरे की इज़त थी तो ये यात्रा ने देश को भाईचारे का मेसेज दिया और हर प्रदेश में जो रिस्पॉंस हमें करनाटक में मिला वैसा ही रिस्पॉंस हर प्रदेश में मिला करनाटक में, केरल में, महराष्टरा में, राजस्तान में हर्याना दिल्ली पंजाब हिमाचल जमू कश्मीर हर प्रदेश के जंता ने कहा कि हम भारत जोड़ो यात्रा के साथ मिलना चाहते हैं हम एक साथ महब्बत से रहना चाहते हैं हम नफरत नहीं चाहते हैं लाकों लोगों नफरत के बाजार में महब्बत की दुकाने खोली और यही हमारा हिंदुस्तान है यात्रा में बहुत लोगों से बात हुई करनाटक में करनाटक के युवाओं ने हमें दो तीन मेसिज दिये और मैं आज स्केज से वो मेसिज दोहराना चाहता हूँ सबसे पहले युवाओं ने कहा कि इस प्रदेश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता चाहे कोई भी डिगरी ले लो किसी भी कॉलेज में पढ़ के निकल लो करनाटक की सरकार करनाटक में युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रही है ये पहला मेसेज था और ये सिर्फ एक युवाओं नहीं कहा ये करनाटक के लाखों युवाओं ने हर रोज मेसेज दिया दूसरा मेसेज सिर्फ युवाओं नहीं सब लोगों ने कहा कि करनाटक की सरकार देश में सबसे भ्रष्ट सरकार है 40% की सरकार है और इस सरकार में अगर कुछ भी करवाना हो तो 40% कमिशन देना पड़ता है आप ही ने मुझे बताया कि कॉंट्रैक्टर्स असोसियेशन ने और स्कूल मैनेजमेंट असोसियेशन ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को चिट्थी लिखी कि करनाटक में 40% कमिशन लिया जा रहा है हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने उनकी चिट्थी का जवाब आज तक नहीं दिया है आज तक कॉंट्रैक्टर्स असोसियेशन और स्कूल मैनेजमेंट असोसियेशन की चिट्थी का जवाब हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने नहीं दिया मैसोर सेंडल सोप कोपरेशन में corruption scandal होता है MLA के बेटे को पकड़ा जाता है 8 करोड रुपे लिए कोई कारवाई नहीं होती सरकार उसकी रक्षा करती है job scam हुआ PSI scam हुआ 80,000,000,000 रुपे का bribe की रिश्वत assistant professor job scam assistant engineer job scam list लगी हुई है सबसे ब्रश सरकार देश में सबसे ब्रश सरकार करनाटगा की सरकार है और यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह हजारों युवाओं ने करनाटगा की सडकों पे भारत जोडों के समय भारत जोडों यात्रा के समय मुझे बताया है ब्रश काचार क्यों हो रहा है क्योंकि पूरा का पूरा फाइदा चुने हुए लोगों को दो तीन लोगों को होता है दिल्ली में पार्रमन ठाउस में मैंने अदानी जी के बारे में भाशन दिया कि हिंदुस्तान में सारे के सारे बिजनस सारे के सारे इंडिस्ट्रीज उनके हवाले की जारी है उनको दी जारी है चाहिए वो एरपोर्ट हो पोर्ट्स हो सडके हो सारे के सारी चीज़े अदानी जी को दी जारी है और यही यहां हो रहा है चुने हुए लोगों को जो बीजेपी की सरकार के मित्र है जिनका रिष्टा है पूरा का पूरा फाइदा उनको दिया जाता है और इसके कारण प्रदेश में जबर्दस्त ब्रष्टचार बढ़ रहा है मैंने कहा कि युवाओं ने मेसेज दिया था कि उनको रोजगार नहीं मिलता तो आज कॉंग्रेस पार्टी ने उन सब युवाओं को जवाब दिया है जवाब क्या दिया कि 3,000 रुपे हर महीने हर graduate को 2 साल के लिए Congress Party देगी पंद्रा सो रुपे हर महीने Diploma Holders को 2 साल के लिए देगी क्योंकि हम आपकी कठिनाई समझते हैं आपकी मुश्किल समझते हैं हम जानते हैं कि BJP की सरकार आपको रोजगार नहीं दे पारी है आपको कश्ट हो रहा है आपको मुश्किल हो रही है इसलिए हमने ये आपके लिए कदम उठाया है 3,000 रुपे हर महीने graduates के लिए पंद्रा सो रुपे हर महीने Diploma Holders के लिए 2 साल के लिए और हम वहाँ नहीं रुकेंगे हम वहाँ नहीं रुकेंगे 10 लाख युवाओं को Congress Party की सरकार 5 साल के अंदर इस स्केट में रोजगार दिखा के देगी और धाई लाख जो सरकारी बेकन्सीज है उनको हम पूरा करके भरके करनाटक के युवाओं को दिलवाएंगे यात्रा में महिलाओं ने अपनी कटिनाईओं के बारे में बोला हमने पहले अनाउंस किया है कि 2000 रुपे हर महीने हम महिलाओं की करनाटक की महिलाओं को ग्रेह लक्ष्मी स्कीम में दिलवाएंगे और अनभागिया स्कीम में 10 केजी 10 केजी चावल हर BPL परिवार को कॉंग्रेस पार्टी दिलवाएगे और ग्रह जोती स्कीम 2000 यूनिट मुफ्त में बिजली कॉंग्रेस पार्टी देने वाली है तो ये हमारे वाइदे हैं एक और बात उठी थी यात्रा में उठी थी जो वाइदा सरकार में किया है स्टी रेजर्वेशन को 15% से 17% स्टी रेजर्वेशन को 3% से 7% जो बराने का वाइदा है उसको एक दम सरकार को पूरा करना चाहिए तो ये हमारा मेसिज है हम एक साथ चुनाव लड़ेंगे कॉंग्रेस के सब नेता एक साथ लड़ेंगे और ये जो चुनाव है ये कॉंग्रेस पार्टी स्वीप करके दिखाएगी क्यूं? क्यूंकि बीजेपी की सरकार 40% वाली सरकार है कमिशन की सरकार है और करनाटका की जनता इस सरकार को हटाना चाहती है परे करना चाहती है और गरीबों की, कमजोरों की आम आदमी छोटे भी अपारियों की सरकार बनाना चाहती है मैंने कहा है करनाटा के नेताओं से कहा है करनाटा के चुनाओं में जहां मी मेरी जरुरूरत पड़ेगी जिस डिस्ट्रिक्ट में आप चाहते हो मैं जाने को त्यार हूँ बीजेपी को हम मिलके हराएंगे भारी बहुमत से कॉंग्रेस पार्टी के यहां चुनाओं जिताएंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिन